तो बात करेंगे आज के इस वीडियो पे SHIBA INU के बारे में, शिबा टोकन के बारे में, और बेसिकली हम यहाँ पर समझेंगे कि क्या आपको यहाँ पर इस टाइम एंट्री आपको लेनी चाहिए या नहीं। मैक्स की वीडियो को आप पूरा देखो। यहाँ पर हम टेक्निकली यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे SHIBA INU में हमें क्या नेक्स्ट मोमेंट देखने को मिल सकता है। और नीचे आपको डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम की लिंक होगी, तो उसे भी आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे मार्केट का अपडेट हो कॉल्सो मैं शेयर करता हूँ। सबसे पहले SHIBA INU को अगर आप वन डे के चार्ट में आप देखोगे तो I don't think कि यहाँ पर फिलहाल कोई एंट्री बनती है। आप देख सकते हो यहाँ पर SHIBA INU का प्राइस लगातार डाउन जा रहा है और डाउन जाने के बाद जो इसकी एरिया है जो कि एक सपोर्ट लेवल ही है, जीरो पॉइंट में यहाँ पर कई सारे जीरो लगे हैं, तो वो आप यहाँ पे देख लेना zero point zero zero two three का। तो टू थ्री का एरिया जो है वो एक सपोर्ट लेवल का एरिया है, बट I think कि यहाँ से और डाउन जा सकती है। तो अगर आपको अच्छी एंट्री लेनी है, रियल एंट्री लेनी है, तो आप वेट करना। अभी फ़िलहाल अभी फ़िलहाल SHIBA INU में कोई खास एंट्री नहीं बन रही है। Zero point zero zero two one five का जो एरिया है वो एक स्ट्रॉन्ग एरिया है, तो यहाँ पर आप चाहो तो एंट्री ले सकते हो अगर SHIBA INU का प्राइस आपको यहाँ पर देखने को मिलता है तो। तो अभी फ़िलहाल SHIBA INU पर आपको एंट्री लेने से बचनी चाहिए। I think कि यहाँ से और डाउन आपको देखने को मिल सकता है। मे बी कि यहाँ से थोड़ा सा आपको पुश देखने को मिले, थोड़ा सा ये कुछ इस तरह का हमें देखने को मिले, लेकिन इसके बाद हो सकता है कि आपको कुछ इस तरह का मोमेंट आपको देखने को मिल सकता है। काफ़ी सपोर्ट एरिया है zero point zero two one five का, तो यहाँ से बाई भी कर सकते हो, लॉन्ग भी कर सकते हो। यहाँ से मे बी कि एक बड़ा पंप आपको देखने को मिल सकता है। तो इन एरिया पे आप थोड़ा सा वॉच लिस्ट करके रख सकते हो। अगर आप zero point zero two two में भी अगर एंट्री लेते हो तो not bad, आप यहाँ से भी एंट्री ले सकते हो और यहाँ से भी चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनेगा कि यहाँ से अच्छा खासा पंप आपको देखने को मिले। अगर वीकली कैंडल भी आप यहाँ पर देखोगे तो आप देख सकते हो यहाँ से वीकली कैंडल थोड़ा सा डाउन पे ही क्लोज हो रही है। और अगर वीकली कैंडल बिल्कुल इसी तरह का अगर यहाँ पर रेड पूरा का पूरा रेड यहाँ पे क्लोज होती है तो काफ़ी ज़्यादा चांस बन जाएगा कि फिर ये लगभग zero point zero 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 two one five या zero point zero zero two two में ये लगभग आपको देखने को मिले, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। और I think कि यहाँ पर आपको एंट्री लेनी चाहिए। अगर इस एरिया पे आपको देखने को मिलता है तो आप यहाँ पर एंट्री आप ज़रूर ले सकते हो। तो आप थोड़ा सा वेट करना SHIBA INU पे, और जल्दबाजी में अभी फ़िलहाल एंट्री लेने की ज़रूरत नहीं है। मे बी कि यहाँ पर आपको देखने को मिले, यहाँ से आपको पंप देखने को मिल सकता है। इस दौरान SHIBA INU पे आपको शॉर्ट की भी पोजीशन आप मिल सकती है, जस्ट लाइक कि जो एरिया बनती है zero point zero zero two five में, तो मे बी कि मार्केट अचानक से डाउन नहीं जाती है। आपको पता होगा कि मार्केट हमेशा रिट्रेसमेंट लेकर डाउन या अप जाती है, तो मे बी कि यहाँ से इस तरह से कुछ आपको पंप थोड़ा सा देखने को मिले। तो zero point zero zero two five में अगर आप जाती है तो आप यहाँ से एक शॉर्ट की पोजीशन ओपन कर सकते हो विथ स्टॉप लॉस zero point zero zero two six के साथ। अगर और भी थोड़ा सा आप देखने को मिलता है तो ये टोटल शॉर्ट की पोजीशन है, आप यहाँ पर भी शॉर्ट का पोजीशन आप ओपन कर सकते हो zero point zero zero two seven पे, लेकिन स्टॉप लॉस के साथ ओपन करना और लो लेवरेज के साथ। अगर लेवरेज और स्टॉप लॉस आप मेंटेन नहीं करोगे तो आप यहाँ पे लिक्विडेट हो सकते हो। तो इन सब चीज़ों का आप थोड़ा सा ध्यान रखना।
और पंप होती है तो आप यहाँ से शॉर्ट ले सकते हो, लेकिन अगर डंप करती है तो इस एरिया का आपको वेट करना लगभग आप zero point zero zero two two का, और यहाँ पे अगर आपको देखने को मिलता है तो यहाँ से आप लॉन्ग भी कर सकते हो या फिर स्पॉट में भी बाई कर सकते हो और काफ़ी ज़्यादा चांस बनेगा कि यहाँ से एक अच्छा खासा आपको प्रॉफिट देखने को मिल सके। तो ये रही कुछ छोटी सी अपडेट SHIBA INU के बारे में। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।